हाय एवरीवन, आज आपको बताते हैं जो क्लास टेंथ वाले मेरे छोटे जो भाई हैं उनके लिए मैं कुछ आज ज़रूरी उनके माइंड को फ्रेश करने के लिए आज मैं ये वीडियो बनाया हूँ कि जो उनके ऊपर जो टेंशन है, जो स्ट्रेस है, उसको कम कैसे करें। कि अभी उनको लगता होगा जो कुछ नहीं पढ़े हैं उनको लगता होगा कि मेरा एग्जाम कहीं ख़राब ना चल जाए सेकेंड टर्म वाला, क्योंकि फर्स्ट टर्म का एग्जाम तो आपका हो चुका है, सेकेंड टर्म का एग्जाम आपका करीब है, जो 26 April से आपका जो एग्जाम है 26 April से चालू होगा, जो CBSE नोटिस भेज चुका है कि जो एग्जाम का डेट जो आएगा तो 26 April के बाद ही उसको लागू किया जाएगा, मतलब कोई भी डेट 26 April के बाद ही होगा। ठीक है, तो ये तो हम लोग मान के चलते हैं कि 26 April के बाद हमारा एग्जाम होगा क्लास टेंथ वाले। और जो भी मेरे छोटे भाई हैं उनको टेंशन थोड़ा सा होगा कि कैसे एग्ज़ाम का तैयारी कैसे कर रहे हैं, तो मैं सोचा कि एक वीडियो उनके लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूं। बहुत लोगों का कमेंट भी आ रहा था कि भैया कुछ हेल्प करिए, तो इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से अभी से जितना भी वर्क हमें पास जितना भी समय है उसको कैसे हम लोग अच्छे जगह पे यूटिलाइज करें। ठीक है, अच्छे जगह पे कैसे हम लोग लगाएं उस समय को, ये इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। सबसे पहले क्लास टेंथ में आपके पास पांच ऐसे सब्जेक्ट होंगे, एक होगा हिंदी, दूसरा होगा इंग्लिश, तीसरा होगा साइंस और चौथा होगा मैथ और पांचवा होगा एसएसटी, चाहे कहिए सोशल साइंस। ठीक है, सोशल पांचवा हमारा होता है एसएसटी चाहे सोशल साइंस, तो उसको एसएसटी हम लोग बोलते हैं सोशल साइंस को। ठीक है, तो ये पांच सब्जेक्ट जो है हमारा मेन होता है जिसे परसेंटेज हमारा जुड़ता है। और कितने लोग का स्कूल में एक्स्ट्रा एक सब्जेक्ट होता है कंप्यूटर, चाहे कितने लोग में नहीं होता है, तो इसको हम लोग एक्स्ट्रा सब्जेक्ट है इसीलिए इसको हम लोग छोड़ देते हैं। आप लोग पढ़ाई अपना साइड से करते रहिएगा। मेन आपको पांच जो सब्जेक्ट बता रहे हैं जिससे परसेंटेज आपका जुड़ता है, तो इसको हम लोग किस प्रकार से पढ़ना है। देखो अभी 26 April को एग्जाम होने वाला है और आज अगर वीडियो देख रहे हैं आप तो या तो 6 को देखते होंगे, चाहे 7 April को देखते हैं, चाहे कभी भी देख रहे हैं, 3-4 दिन के अंतर, तो आपके पास अगर 7 April से भी जोड़ें तो आपके पास लगभग उनचास या 50 दिन का समय अभी तक है। 7 April से अगर जोड़ते हैं तो, नहीं सॉरी, 7 मार्च से अगर जोड़ते हैं, 7 मार्च से भी अगर समय अभी से लेकर जोड़ते हैं तो यहाँ से लेकर 26 April में लगभग आपको 50 दिन लगभग समय मिल जाता है। ठीक है, तो इस 50 दिन में हम लोग कैसे अपने नंबर को, अपने कैसे परसेंटेज को और आगे पर धकेलने, मतलब जिनको आशा होगा कि सत्तर परसेंट आएगा वो कैसे अपना पचहत्तर परसेंट मंगा सकते हैं, और जिनको आशा होगा कि अस्सी परसेंट तक मैं ला सकता हूँ वो कैसे अपना एटी फाइव परसेंट ला सकते हैं, नब्बे परसेंट वाले कैसे अपने नाइन्टी फाइव ला सकते हैं, चाहे सेवेंटी फाइव परसेंट वाले अस्सी ला सकते हैं, चाहे एटी फाइव वाले नाइन्टी ला सकते हैं और नाइन्टी फाइव वाले नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सेवन ला सकते हैं। तो किस प्रकार से इन पचास दिन में किस प्रकार से पढ़ाई करें कि हम लोग अपने परसेंटेज में थोड़ा सा और इंक्रीजमेंट ला सकें, तो इस वीडियो में आपको यही बताने वाले हैं। देखो होता क्या है कि हम लोग अक्सर ये चीज़ भूल जाते हैं कि हमारे पास पांच ऐसे सब्जेक्ट हैं जो जिनका परसेंटेज जोड़ा जाता है, लेकिन हम लोग पूरे साल देखना अक्सर सभी बच्चों को पूरे साल वो मेन सब्जेक्ट को ही पढ़ते रहते हैं, जैसे साइंस हुआ, मैथ हुआ और कितने ऐसे एसएसटी को भी पढ़ते हैं, लेकिन मेन जो बच्चे हैं ये साइंस और मैथ में ही पढ़ते हैं। ठीक है, आप साइंस मैथ को मेन सब्जेक्ट मानते हैं तो पढ़िए, क्योंकि आगे यही सब सब्जेक्ट आपका काम आने वाला है। ऐसा नहीं है कि हिंदी इंग्लिश काम नहीं आने वाला, लेकिन एक लैंग्वेज सब्जेक्ट है तो इसके बच्चे थोड़ा सोचते हैं कि हम लोग एग्जाम के पास आने पे पढ़ लेंगे। और एसएसटी भी कितने ऐसे बच्चे हैं जो सोचते हैं कि एक दो महीना में कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो मेन यही दो सब्जेक्ट पर हम लोग फोकस करके हर एक बच्चा चलता है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि आपके पास अगर पचास दिन अभी बचा हुआ है तो आप ये मत सोचिए कि दस दिन में मैं हिंदी कंप्लीट कर लूँगा लास्ट का और दस दिन में इंग्लिश कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। क्यों क्यों ये बात मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो अगर सौ नंबर का पेपर इसमें कितना फर्स्ट टर्म में आपको पचास आया है तो इसमें भी पचास नंबर होगा और चालीस दस नंबर का क्या होगा, प्रैक्टिकल से होगा, और चालीस नंबर का पेपर होगा। ये चालीस नंबर का हिंदी का पेपर होगा, चालीस नंबर का इंग्लिश का पेपर होगा और चालीस ही नंबर का साइंस का पेपर होगा और चालीस नंबर का ही मैथ का पेपर होगा और चालीस नंबर का ही एसएसटी का पेपर होगा। जब सबका चालीस नंबर का ही पेपर है और सबका परसेंटेज मिलाकर हमारे को जोड़ा जाएगा, मतलब पांचों सब्जेक्ट को मिलाकर अगर परसेंटेज जोड़ा जाएगा, तो अभी आपका यही काम होगा कि आप लोग कम से कम, देखो होता क्या है कि साइंस है थोड़ा सा हाई, मतलब थोड़ा सा हार्ड सब्जेक्ट होता है, ठीक है, सभी सब्जेक्टों से, और मैथ भी। किन कितने ऐसे बच्चे होंगे जिनको मैथ इजी लगता है, किनको हार्ड लगता है, वो सबका एक डिपेंड होता है माइंड पे कि उनका लिए कौन सा ऐसा सब्जेक्ट है जो उनको अच्छा सा समझ में आ रहा है, ठीक है। वो हर एक बच्चा का अलग अलग होता है, ठीक है, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो मैं कहता हूँ कि अगर साइंस को आप लोग, ठीक है, और मैथ को, दो ऐसे सब्जेक्ट हार्ड है थोड़ा सा, ठीक है, बाकी हमारे पास ये तीन ऐसे सब्जेक्ट बचते हैं, एक हिंदी, इंग्लिश, एसएसटी। तो एसएसटी को भी थोड़ा बहुत बच्चे पढ़ते हैं, बहुत नहीं पढ़ते हैं, लेकिन हिंदी इंग्लिश में आप चाहेंगे तो बहुत अच्छा नंबर ला सकते हैं अभी से भी। कैसे? पचास दिन समय बचा है, आप लोग डेली क्या करिए, एक डायरी या कहीं कॉपी पे जितने सब हिंदी में चैप्टर आने वाले हैं, हिंदी ऊपर लिखिए, और हिंदी में जितने भी चैप्टर हैं, कहानी है, कविता है, उन सब का चैप्टर का नाम और यहाँ पे उसका लेखक का नाम लिख लीजिए। और अभी से लग जाइए, डेली कम से कम एक चैप्टर को उठाइए हिंदी का, और हिंदी पूरा उसका कहानी पढ़िए और उसका क्वेश्चन आंसर करिए। कंप्लीट होने के बाद क्वेश्चन आंसर उसका या तो लिख के कहीं कंप्लीट करिए, नहीं तो ओरली आप सॉल्व कर लीजिए। जैसे कोई क्वेश्चन एक बोलिए और उसके बाद उसका आंसर अपने मन में ही सोच लीजिए, और फिर आप या तो हेल्प बुक हो गया तो उसे मिला लीजिए, चाहे कहीं लिखे होंगे तो मिला लीजिएगा आपका आंसर सही है ना।
तो इस प्रकार आप हिंदी अभी से करना चालू करिएगा तो आपका पचास दिन है, पचास दिन में सोचो आप हिंदी कितना अच्छा कर जाइएगा। सेम इसी प्रकार इंग्लिश में भी यही काम करिए, इंग्लिश में भी यही काम करिए। तो हिंदी इंग्लिश में आप लोग सेम यही काम करेंगे तो पचास दिन में हमको अच्छा से है कि बच्चा इसको बहुत अच्छा क्लियर कर देगा। और पचास दिन में कुछ नहीं तो आप लोग नाइन्टी और नहीं तो एट्टी फाइव नंबर तो जरूर इसमें हिंदी इंग्लिश में ला सकते हैं अभी से भी। मतलब चालीस में हिंदी में कुछ भी नहीं लाइएगा तो अड़तीस उनचालीस नंबर ला दीजिएगा, और इंग्लिश में भी अड़तीस उनचालीस नंबर, दोनों में अड़तीस अड़तीस ला दीजिएगा। अगर दोनों में अड़तीस अड़तीस ला देते हैं तो सोचो आपका परसेंटेज कहाँ चला जाता है। ठीक है, यहाँ पे आपको दिखाते हैं, इस सबको हटाते हैं, ठीक है, उसके बाद आपको बताते हैं। देखो मान के चलिए कि चालीस में आपका साइंस अब थोड़ा सा वीक है, खराब है, ठीक है, तो साइंस में आप कितना कितना भी आप लोग साइंस को पढ़िएगा अभी से भी, पचास दिन समय है, जो बच्चा भी लगातार पूरा साल नहीं पढ़ा है तो साइंस को पचास दिन अगर हर सब्जेक्ट को छोड़ देता है, केवल साइंस के पीछे लग जाता है, तो आप कितना परसेंट बढ़ा लीजिएगा। पूरा बुक भी पढ़िएगा तो आप अच्छा से नहीं कर पढ़ पाइएगा, और उसमें आप पूरा अगर अच्छे से भी पढ़िएगा तो दस या पंद्रह परसेंट साइंस में अपना बढ़ाइएगा, ठीक है। अगर आपको पच्चीस आने वाला होगा तो चालीस आएगा, जिसको पंद्रह आने वाला होगा उसका कितना आएगा, पच्चीस आएगा, ठीक है। दस या पंद्रह नंबर आप लोग पूरा पचास दिन अच्छे से पढ़िएगा तो बढ़ा सकते हैं। लेकिन वही दस पंद्रह दिन अगर आप लोग हिंदी इंग्लिश में लगा देंगे तो आपका परसेंटेज बहुत आगे बढ़ जाएगा। अगर सोचो कि हिंदी में आपका अगर अड़तीस नंबर आ जाता है और इंग्लिश में आपका अड़तीस नंबर आ जाता है, ठीक है, और एसएसटी जो एक बच्चा का सबसे लोग कहते हैं कि बहुत अधिक इसमें नंबर उठता है, तो अगर हाल देखो एसएसटी भी पढ़ने के लिए बता दे रहे हैं, सबसे पहले आप लोग इकोनॉमिक्स पढ़ना चालू करिए। इकोनॉमिक्स थोड़ा सा ईजी होता है, तो इकोनॉमिक्स में क्या है ना, इस बार दो या तीन चैप्टर बाकी फर्स्ट टर्म में आ चुका है, और ऐसे भी उसमें चार या पाँच चैप्टर है, तो दो तीन चैप्टर आपको पढ़ना है सेकेंड टर्म में। तो सबसे पहले इकोनॉमिक्स को क्लियर कर दो, उसके बाद सिविक्स क्लियर करो, ठीक है, उसके बाद क्या करो, इकोनॉमिक्स हो गया, सिविक्स हो गया, उसके बाद हिस्ट्री लास्ट में उसको देखो, ज्योग्राफी क्लियर कर लो और उसके बाद हिस्ट्री, ठीक है। तो ऐसे अगर करोगे तो इकोनॉमिक्स अगर क्लियर कर दिए दस नंबर तुम्हारा खत्म हो गया, सिविक्स क्लियर करोगे तो दस नंबर गया, मतलब तुम पढ़ लिए। ज्योग्राफी अगर कर लोगे तो इसमें भी सात या पाँच नंबर से क्वेश्चन आएगा, तो ये भी तुम्हारा खत्म हो गया। बचा हिस्ट्री, हिस्ट्री से पंद्रह बीस नंबर क्वेश्चन आता है, ठीक है ना। तो उसको अगर तुम अगर पढ़ना चाहते हो तो एक दो चैप्टर जो समझ में आ रहा है, हिस्ट्री भी बहुत लोगों को बहुत फेवरेट होता है, ठीक है। तो जिस प्रकार है तो इस में मिला जुला के नंबर हम लोग का अच्छा ही आता है। तो इसमें देख लो, और कितना भी कम आएगा तो तीस बत्तीस नंबर बच्चे ला देंगे चालीस में, ठीक है। बाकी जो मेन सब्जेक्ट है, अगर इसमें अगर आपका थोड़ा सा खराब भी होता है तो ये तीनों सब्जेक्ट आपका मैनेज कर देगा परसेंटेज। अगर इसमें थोड़ा सा कम नंबर आता है, मैथ में थोड़ा सा कम नंबर आता है, तो ये तीन को आप स्ट्रॉन्ग नंबर रखिएगा, तभी ना आपका परसेंटेज माइनस होगा। ना तो पता चला कि ये साइंस पढ़ते रह गए और इसी में कम नंबर आ गया, और ये हिंदी इंग्लिश एस एस टी आप पढ़े ही नहीं, तो इसमें ऐसे ही कम नंबर आ जाएगा, तो आपका परसेंटेज और कम हो जाएगा। तो आपको इसीलिए आज आए हैं आपका माइंड को फ्रेश करने और बताने कि आप पचास दिन में आप कैसे पढ़ाई करें। तो कैसे करें, साइंस को आप पढ़ें, लेकिन देखो उसी में टाइम निकाल के हिंदी को आधा घंटा एक घंटा समय दे दें, इंग्लिश को आधा घंटा एक घंटा समय दे दें। इन दोनों सब्जेक्ट के लिए आप लोग एक डेली के लिए रूटीन बना लो कि हमको एक घंटा देना है, एक घंटा बहुत है इन दोनों सब्जेक्ट के लिए, आधा घंटा एक, एक इंग्लिश के लिए और आधा घंटा हिंदी के लिए, और एस एस टी के लिए एक घंटा दे दो अभी से ही, और बाकी आप पढ़ो ना, तीन चार घंटा लगातार पढ़ो साइंस और मैथ, ठीक है। तो इस प्रकार पढ़ोगे तो आप लोग अभी से भी अच्छा कर जाओगे। और आपको वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना कि और आपको ऐसा वीडियो मिलता रहे। और फिर भी आपको आपको बताते हैं बाबू, कोई भी दिक्कत होगा तो आपका भाई आपके साथ खड़ा है, और कोई भी परेशानी होगा कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं। इस वीडियो को बनाने का मेरा मकसद था आप लोग को कुछ इन्फॉर्मेशन देना है कि आप लोग किस प्रकार जो गलती हर कोई हम भी किए थे ऐसा नहीं करें। तो आपको वीडियो पसंद आएगा तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।